क्या बीजेपी का अस्तित्व कम हो रहा है ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वसुंध्रा राजे जब पाली पहुंची तो तस्वीर वसुंध्रा राजे के लिए अच्छे संकेप देने वाले नहीं थी बीजेपी में गुटबाजी से इतर जब वसुंध्रा राजे बार बार ये मैसेज देने की कोशिश कर रही है कि आज भी राजस्थान में मेरे तेवर का असर कम नहीं है तब पाली से हताशा भरी तस्वीर उल्टा उन्हीं को मैसेज देने वाली थी कि जनता तेवर देखने में नहीं सिर्फ काम के आधार पर अपने नेताओं को सत्ता की चावी सौपने में यकीन रखती है जैसे ही वसुंध्रा राजे पाली पाँची तब ऐसा लगा कि जितने अधिक विधायक बीजेपी के पाली से है उस जोश उत्सा में कमी दिखाई का बैनर लगा था लेकिन पाली के विधायक और जिल्ला अधिक्ष के फोटो नदारत थे लोग धोल थाली पर डांस करते वे दिखाई दिये इस दोरान पाली के सभापती रेर्वा राकेश फाटी और बीजेपी के कारिकरता भी पाँचे थे हैरत की बाद तो ये है कि वही पाली में राजिस्थान में सबसे अधिक विधायक के बाद भी पहली बार सबसे कम कारिकरता दिखाई दिये तो वही पहली बार दूसरी तरफ पाली में भाजपा दो खेमों में बटी हुई दिखाई दी इससे पहली हमेशा पाली में एक ही जगह स्वागत सम्मान होता था परन्तु पहली बाद सांसद और सभापती द्वारा अलग से अभिनंदन हुआ तो वही दूसरी तरफ विधायक द्वारा अलग से अभिनंदन कारिक्रम हुआ जो की चर्चा का विशय बना रहा तो वहीं पूर्व सियम दावो का दम भी भरती दिखाए दी और कहा कि प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार आते ही विकास पर ब्रेक लग जाता है पूर्वसियम ने पूरे विश्वास के साथ दावा भी किया कि डेड़ साल बाद प्रदेश में होने वाले चुनावों में बीजेपी जीतेगी और विकास की गती तेज हो जाएगी अब डेड़ साल बाद बीजेपी के सरकार बनेगी और रुके काम भी पूरे होंगे लेकिन पाली ने तो बीजेपी को ये मैसेच दिया कि बीजेपी कमजोर नजर आई है जिसे मजबूत करने की कोशिशें अभी से शुरू कर देनी चाहिए क्योंकि 2023 में जनता रिपोर्ट कार्ड जारी करेगी राजस्थान तक के लिए पाली से बरत भूशन की रिपोर्ट